हेलो बच्चों, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? आज की वीडियो में मैं आप लोग के लिए auditing यानी अंकेक्षण के mcqs Questions लेकर के आई हूँ। इससे पहले भी मैंने इस पर वीडियो डाली हुई है, अगर आपने वो नहीं देखी है तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। इसके अलावा मैं आई बटन में भी दे दूँगी, वहाँ से भी आप चेक कर सकते हैं। और भी किसी सब्जेक्ट पर आपको mcqs वीडियो या डिटेल वीडियो चाहिए हो तो सब्जेक्ट का नेम मुझे कमेंट करिएगा। चैनल पर नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन करिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा। आइए शुरू करते हैं। इससे पहले की वीडियो में थर्टी तक क्वेश्चंस हो गए थे, अब थर्टी वन क्वेश्चन लेते हैं। लेखा परीक्षा कार्यक्रम डैश डैश होना चाहिए, तो यहाँ से आपसे पूछ रहा है क्वेश्चन में जो ऑडिट प्रोग्राम होता है वो किस तरह का होना चाहिए, लचीला होना चाहिए, कठोर होना चाहिए, मौखिक और लचीला या फिर मौखिक होना चाहिए। तो जो लेखा परीक्षा कार्यक्रम होता है वो फ्लेक्सिबल होना चाहिए, यानी कि लचीला, जिससे कि आसानी से, अ, सिचुएशन के अनुसार उसमें परिवर्तन किया जा सके। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माल खरीदा गया लेकिन क्रय रजिस्टर में प्रविष्टि नहीं की गई। Good purchase but not recorded in the purchase register is an error of omission, to reduce profit, an error of commission, none of these. तो क्वेश्चन पूछ रहा है जो माल था यानी कि कुछ गुड्स थे वो परचेज किए गए लेकिन जो परचेज रजिस्टर था उसमें एंट्री उसकी नहीं की गई है, तो किस तरह की अशुद्धि है, त्रुटि है, तो ये हो जाती है भूल की त्रुटि, एन एरर ऑफ ओमिशन, कि लिखना ही भूल गए। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा दस्तावेज बिक्री की पुष्टि के लिए प्रासंगिक नहीं है? Which of the following document is not relevant for vouching of sales? Daily cash sales summary, credit memos, delivery challans, sales department attendance record. यहाँ पर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, आपने पढ़ा होगा एक चैप्टर वाउचिंग यानी कि प्रमाणन। प्रमाणन में क्या होता है, जो प्रमाणक होते हैं, जो रसीदें होती हैं, उसकी सहायता से ये चेक किया जाता है कि जो एंट्रीज की गई हैं वो सही हैं या नहीं है। प्राथमिक एंट्रीज को, अ, मेनली चेक किया जाता है कि एंट्रीज सही ढंग से की गई हैं और सभी एंट्रीज का प्रमाणक उपलब्ध है या नहीं है। वही चीज़ इसमें पूछ रहा है कि जब हम बिक्री की पुष्टि कर रहे हैं, सेल्स को देख रहे हैं, तो वहाँ पर कौन सा जो पम-, दस्तावेज़ होता है या फिर जो डॉक्यूमेंट होगा वो उसके लिए यूज़ नहीं किया जाएगा वॉचिंग के लिए। दैनिक नकद बिक्री सारांश, क्रेडिट मेमो, डिलीवरी चालान या फिर बिक्री विभाग उपस्थिति रिकॉर्ड। तो यहाँ पर जो बिक्री विभाग उपस्थिति रिकॉर्ड दे रखा है वो उसके लिए यूज़ नहीं होगा। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंकेक्षण का मुख्य उद्देश्य डैश डैश है। The main object of an audit is to ensure that final accounts are prepared, expression of an opinion on true and fair view of accounts, to ensure the future viability of the enterprises, detection and prevention of frauds and errors. तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रहा है जो अंकेक्षण होता है उसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है। आपने पढ़ा होगा अंकेक्षण के मुख्य उद्देश्य और सहायक उद्देश्य। तो जो मुख्य उद्देश्य हो जाता है अंकेक्षण का, उसका वो ये काम होता है कि वित्तीय विवरणों की जाँच करे और ये बताए कि जो भी जो वित्तीय विवरण है, जो भी उस वक्त उस समय व्यवसाय की स्थिति को दर्शाते हैं वो सही है या नहीं है, उनकी पूर्णता सत्यता की जांच करना और उन पर अपनी राय व्यक्त करना, ये हो जाता है मुख्य उद्देश्य। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो होगा खातों के सही और निष्पक्ष दृष्टिकोण पर राय की अभिव्यक्ति और धोखाधड़ी या त्रुटियों का पता लगाना उसका सहायक उद्देश्य है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक अंकेक्षण कार्यक्रम तैयार किया जाना चाहिए। An audit programme must be prepared before commencement of an audit, after completion of an audit, after submission of an audit report, during the conduct of an audit. तो क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है जो अंकेक्षण कार्यक्रम होता है वो कब तैयार किया जाता है। तो जाहिर सी बात है किसी भी चीज़ का प्रोग्राम या कार्यक्रम होगा तो उस काम को करने से पहले ही हम उसका पूरा प्रोसीजर तैयार करेंगे कि कैसे हमें उस काम को करना है। तो यहाँ पर अंकेक्षण का काम शुरू होने से पहले तैयार किया जाता है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश डैश प्रारंभ होता है जहां डैश डैश समाप्त होता है। तो क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि कौन सी चीज़ प्रारंभ होती है किस चीज़ के समाप्त होने पर। तो आपको पता होगा जब अकाउंटिंग का काम खत्म होता है उसके बाद ही auditing का काम शुरू होता है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पहले हो जाएगा अंकेक्षण प्रारंभ होता है जहाँ लेखांकन समाप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विंडो ड्रेसिंग का मुख्य उद्देश्य डैश डैश है। The main objective of window dressing is increase liability, to mislead investors, to reduce tax liability, to understate profit. तो यहाँ पर जो विंडो ड्रेसिंग होती है उसका मेन जो ऑब्जेक्ट होता है वो हो जाता है टू मिसलीड इन्वेस्टर्स, यानी कि निवेशकों को गुमराह करने के लिए। इसीलिए वहाँ पर लाभ अधिक करके दिखाया जाता है जिससे कि जो भी निवेशक हों वो गुमराह हो, उन्हें ये लगे कि जो, जो भी कंपनी है उसकी स्थिति क्या है, अच्छी है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुप्त संचय डैश डैश पर दिखाए जाते हैं। The secret reserves are shown on dash dash. Asset side of balance sheet, credit side of trading account, liability side of balance sheet, none of the above. आपको पता होगा सीक्रेट रिजर्व बनाया जाता है कंपनी में तो वो किसी भी साइड में ना ही आर्थिक चिट्ठी में दिखाया जाता है, बैलेंस शीट में नहीं दिखाया जाता, ना ही प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, ना ही ट्रेडिंग अकाउंट में, कहीं पर भी वो नहीं दिखाया जाता है, इसीलिए उसे गुप्त संचय या फिर सीक्रेट रिजर्व कहते हैं। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा none of the above, option D. Next question है, प्रमाणक डैश डैश से संबंधित है। Voucher relates to dash dash, cash receipt and payments, credit transaction, cash payment only, credit transactions only, cash receipt only. आपको बताना है कि जो प्रमाणक होते हैं वो किससे संबंधित होते हैं, नकद प्राप्त और भुगतान, क्रेडिट लेन देन, केवल नकद भुगतान, केवल क्रेडिट लेन देन या फिर केवल नकद रसीद। तो जो प्रमाणक होते हैं नकद प्राप्त और भुगतान दोनों से ही संबंधित होते हैं और क्रेडिट लेन देन से भी। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश डैश लेखे की अशुद्धि नहीं है। Dash dash is not an error of commission. तो यहाँ पर आपको ये बताना है जो लेखे की अशुद्धि होती है, आपने पढ़ा होगा अशुद्धियाँ कई तरीके की होती हैं, लेखे की होती है, क्षतिपूरक होती हैं, सैद्धांतिक होती हैं। तो यहाँ पर ये पूछा है जो लेखे की अशुद्धि होती है उनमें से कौन सी नहीं है, गणितीय अशुद्धि, क्षतिपूरक अशुद्धि, खतियाने की अशुद्धि या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो क्षतिपूरक अशुद्धि है वो लेखे की अशुद्धि नहीं होती है। लेखे की अशुद्धि में क्या होता है, या तो कुछ लिखने से छूट गया है या फिर उसे गलत लिख दिया है या फिर गलत पोस्टिंग कर दी है, वो हो जाती है लेखे की अशुद्धि। तो यहाँ पर क्षतिपूरक अशुद्धि जो होगी वो लेखे की अशुद्धि नहीं होगी। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और नए क्वेश्चंस के साथ। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करिएगा, नोटिफिकेशन बिल्कुल ज़रूर ऑन करिएगा जिससे जो भी वीडियो मैं डालूँ उसको नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा। Thank you.